हेलो डियर स्टूडेंट असी प्लास्टूज मादी काव क्यारी पुस्तक विच दर्ज कविता ताज मेहल जो के प्रोफेसर मोहन सिंग जी दी रचना है वारे पढ़ रहे सी पेटा इस कविता नो कवी ने दो पागामेच वन दिया है इसे पहले पागविच कवि ने ताज मेहल जी खूबसूर्ती नो ब्यान कीता है अते दूसरे पागविच साम राजी ताना शार शक्तियां द्वारा गरीब मजदूरा दा जो शोशन कीता गया सी ओना दे उपर जो जुलम टाया गया सी उसनो प्यान कीता है सो इस तरह कवि ने हजारा मजदूरा दे जुलम दे अधार दे उसारे गे ताज मेहल नो सुन्दरता दा नमूना नहीं बलकि मनुखता दे नाल कीता गया तोखा करार कीता है उके बिटा उन पहला आसी इस दे पे नमबर 31, पे नमबर 32 अथे 33 दी व्याख्या कर चुके हैं पर पे नमबर 33 दे लास्ट दो पहले जो शोशी सड़े व्याख्या जरेंदी है ठीक है उस दी व्याख्या शुरू करन तो पहला आसी इसलो रीड करा गे हाडमस दूर्नियादा वग्या नाल मजूर हजारां चुक्की कहियां दुर्मट तेसे बज्जे विच्च वगारां दुदियां नाल पलम दे बच्चे कम्मी रुजियां मावां अखा देविच शलकन अत्रू हिका देविच आहां नेक्स थर्टीफोर पेसे बिटा बोक्यां वर्गे पेड ओना दे तुक्यां वर्गे गाटे शाले शाले हाथ ओना दे पैर बियायां पाटे फिर वी काम करावण वाले मार मार के फांटां मासूमा दे पिंडेयां उत्ते चाड़ी जान सलाटां इतना मजदूरां दी चाकी जद मैंनू दिस आई नाल पीड दे कलवल होके रू मेरी कुर लाई कियो हो फुसन हुसन है सचमुच जा उन्जे ही शाल्दा लख गरीबा मजदूरां दे हंजवां दे जो पाल्दा उक्के बेटा हुने थे ताका जैसी व्याख्या कंप्लीट करनी है सब तो पहलना सी इस दे वर्ड वेनिंग डिसकस करांगे तुसे अपने बुक्स दे उपर पैंसिल नाल नोट करने हैं पर्स व обड़ बेटा मजणूर मजदूर वने ते कहीं दूर्मट ते तेसे उप जायराओ ने मायने खाल यूंदी थांप आ पक टेसेह जंदां ज्यावशला जेदेeno ऐं उन्हुशल सीघ्यामश्य ले जो दरत की तेसे यूर्य ने जो तो उन्हानों फर्श पॉनली पहला रोड़े खला रे जान्देने उन्हानों पुट्ट नवास्तेक दमूसा बनाया जान्दा है जो पिछे लंबी जी डंडे लाठ लगी हुन दिये ते वो पारा जा है ठा गोल हो दे पत्थर जा जा लोई दा लगाया जान्दा है उसनों दुर्मट केंदेने दुमूसा भी केंदेने नेक्स्ट वर्ड अगर तेसे तेसे बिटा रोडे पर नवास्तेक तेसी उन्दी है हथोरी वां पर हथोरी तुम इदा अगला पासर दा दिखांदा है ठीके इट्टा जा रोडी तोड़ी तोड़ नवास्ते नेक्स बेटा पलमधे बच्चे पलमधे मतलब लम्कदे होए नेक्स वर्ड कम्मी रुजियां मामा कम्मी रुजियां कामवेच मसरूफ नेक्स वर्ड आहां होके नेक्स बेर 34 ते देखो बेटा गाटे गर्दना पैर बियायं पाटे पैर बियायं पैरादिया अड्डिंगा फांटा शांटे नेक्स वर्ड चाड़ी जान सलाटा तर लाश्णा पौना चाकी द्रिश पीड दर्द नेक्स वर्ड कलवल तडव लाट व्याख्या करनी है पर व्याख्या शुरू करने जहों से पहला भी संकेत बेटें हैं चाहिए हैं संकेत भी देगे हड मार्जूर निया उस्तो बाद डैश और इस लास्तो बेटा बाद व्याख्या और लाइन थे जो पल दा उस बाद बेटा सट आएं दे व्याख्या दा है और व्याख्या से आपीज उपर नोट करनी है ठीक है चलो फर्स्ट पेरा बेटा हाड मजदूर नियादा वगया नाल मजूर हजारा चुक्के कहिया दुर्मट तेसे बज्जे विच वगारा वगार विच वच्चे बत्रे जबर्दस्य काम करवाया जा रहे है ठीके इना सत्रा विच कवी मजदूरा दी त्रासी नू ब्यान करदे वे लिखदा है कि जदू उसी कलपना दा गुंबद रूपी आंडा टुटदा है ता उस विच्चों हजारा मजदूरा ते मजदूर्निया दा एक हाड़ जया वाग उठदा है अर्थाद कवी नू हजारा मजदूर ते मजदूर्निया काम करदे दिखाई दे लेहन उन्ना ने अपने हत्था विच कहिया दुर्मड ते तेसे पड़े होए सान आते उन्ना कोलो बज़े विच्च वगारा आते उन्ना कोलो जबर्दस्ती काम करवाया जा रहे आ सी अधेवेच शलकन अथ्रू ही काँ देवेच आहां होने सी व्याख्या है 1917 वीच कभी नेश पष्ट कीता है कि ताज मेहन दा निर्मान कार्ण वीच मजदूर्निया दा भी बहुत बड़ा योगदान सी वो अपने काम वीच एनिया रुजिया हुईया सान क्यों उन्ना को लेना समावी नहीं सी क्यों अपने बच्च्यानों दुद्ध बिला सकन एसली उन्नारे अखा वीच्चों अत्रू शलक रहे सान पावहन जुवय रहे सान अते हिका वीच्चों होके निकल रहे सान नेक्स सट्टी फोर पेस दे विटा बोक्या वर्गे पेट होना दे तुक्या वर्गे गाटे शाले शाले हाथ होना दे पैर बियायां पाटे इस तरह इनना सत्रा विच कभी ने मजदूरादी तर्स योग स्रीरक हालत नो पेश कीता है ते लिखे है के मजदूरा ते मजदूर नियानू रोटी ना नसीव होन कारण उन्ना ते टेट बोक्या वांग खाली हो गए सान। ते उन्ना ते गर्दना तुक्या वांग सुक गई आसान। एथों तक के उन्ना कुल इन्ना ज्यादा काम करवाया जारेयासी की उन्ना दे हत्ताद उपर शाले पैगे सन्टे पैरादिया बियाईया पाव अड़ियाँ वी फाट गईयासन् नेक्स्ट पेर देखो बिटार, फिर वी कम करावन वाले मार मार के फांटां मा सूमा दे पिंडियां उत्ते चाड़ी जान सलाटां उन कम करावन वाले थे कौन? सर्मायदार रोग ठीके? पर फिर वी कम करावन वाले उनना देपर तर्स नहीं कर रहे सां बल्के उननों शांटे मार मार के कम करवा रहे सन अते इनना मसूम निर्दोश लचार मस्दूरां दे उपर अत्या चार करके उनना दे स्रीर उपर लशा वा रहे सन ठीके? एदा मस्दूरां दे चाकी जद मैंनू दिस आई नाल पीड दे कलवल होके रू मेरी कुड लाई ठीके? उने इस तरह जदों ताज में दे उसारी करनवाले मस्दूरां दे मस्दूर्नियां दे उपर हो रहे जुलम दा द्रिश कवी दे सामने आउंदा है एद चाकी कवी दे सामने आउंदी है ता उस समे कवी दा मान मस्दूरां दे उपर हो रहे जुलम दू वेख के पीड दे नाल, दर्द दे नाल, तड़ फोठ दा है अते उस ती रूप कुर लाउट दी है और नेक्स्ट पर दे नाली कोर्लेट दा है कि ओ हुसन, हुसन है सच मुच जा उंजे ही शल्दा लख गरीबा मस्दूरां दे हंजवां दे जो पल्दा जो कवी दी रूप कर लाउट दी है उस दी आत्म उसने सवाल कर दी है कि ताज महल सच मुचे सुन्दा दा परतीक है जा फिर मनुखता दे नाल कीता गया कर तोखा है क्योंके ताज महल दा निर्मान लखा गरीबां मस्दूरां लखा गरीब मस्दूरां दे हंजवां होक्यां ते दुखा ते किता गया है सो इस तरह कभी ताज मैलू खुबसूर्ती दा परतीक नहीं बल्कि सर्माइदारां तवारा मज़ूरां उपर कीते गे जुलम दा परतीक है ठीके? उपके बेटा होने इस तो बात देखो सरी ताज मैल पोहिम जो है सारी कंप्डीट होगी है यह जो लास्ट आज जैसी वेक्या की तो तुस्य भी अपने कॉपी जब पर नोट करनी है ति पूरी पोहिम जो है उसनों चंगी तरह रिवाइस करना है ओके बेटा थैंक यू